Hello friends, welcome to GMHS study classes. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम class twelve commerce statistic blueprint देखने वाले हैं। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने पेपर पैटर्न एक्सप्लेन किया था as well as chapter wise weightage बताया था बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए for academic year 2021 and 2020-22। तो फ्रेंड्स, जो स्टूडेंट्स अभी इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हैं, जिनकी एग्ज़ाम्स जून में कंडक्ट की जाने वाली है, वो चाहते हैं अगर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की स्टडी स्टार्ट करना और chapter wise weightage as well as blueprint यहाँ पर देखना चाहते हैं कि कौन से चैप्टर में कितने क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं एज वेल एज कितने मार्क्स के क्वेश्चन किस चैप्टर में से कौन से सेक्शन में पूछे जाएंगे, ये आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था, मैंने ACCOUNTS के लिए ऐसे ही blue print अपलोड कर दी है बट statistics के लिए अब तक नहीं की थी। तो आज के इस वीडियो में कंप्लीट चेक करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, इस तरफ आप देख सकते हैं पार्ट वन में यहाँ पर चार जो चैप्टर हैं आपके, उनमें से वन मार्क्स के क्वेश्चन जो सेक्शन ए में पूछे जाने वाले हैं, वन मार्क्स के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो भी सेक्शन बी में पूछे जाने वाले हैं, टू मार्क्स के यहाँ पर जो क्वेश्चंस सम्स आएंगे सेक्शन सी में, थ्री मार्क्स के सारे क्वेश्चन सेक्शन डी में, फोर मार्क्स के जो सम्स हैं वो सेक्शन ई में और फाइव मार्क्स के क्वेश्चन सेक्शन एफ में। अब चैप्टर्स देख लेते हैं। चैप्टर वन से सेक्शन ए में यहाँ पर एक मार्क का एक ही क्वेश्चन आएगा, यानी एमसीक्यू पूछा जाएगा। सेक्शन बी में भी एक ही क्वेश्चन आएगा। सेक्शन सी में दो मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा। सेक्शन डी में तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा। जो फोर मार्क्स के क्वेश्चन है वो फर्स्ट चैप्टर से बोर्ड एग्जामिनेशंस में नहीं आने वाले हैं और जो सेक्शन एफ है फाइव मार्क्स के क्वेश्चन, उसमें से एक क्वेश्चन फाइव मार्क का आएगा। इस तरह से अगर हम इन मार्क्स का टोटल करें तो टोटल ट्वेल्व मार्क्स होते हैं। ये नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट देखते हैं सेकेंड चैप्टर में भी सेम पैटर्न है, थर्ड चैप्टर में भी सेम पैटर्न रहेगा और फोर्थ चैप्टर में भी सेम पैटर्न, यानी यहाँ से जो भी क्वेश्चंस आएंगे इन सभी चैप्टर्स में से उनका वेटेज सेम रहेगा। तो आपको इसी वे में यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। इसी तरह से आप यहाँ पर इस वे में फोकस करेंगे तो आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। जैसे सेक्शन एफ में जो फाइव मार्क्स के क्वेश्चन, जो टोटल चार ही क्वेश्चन आएंगे बोर्ड एग्जामिनेशन में, वो पार्ट वन के इन चारों चैप्टर में से एक एक क्वेश्चन आने वाला है। तो आपको इसी वे में यहाँ पर प्रैक्टिस करनी है। सेक्शन जो एफ है उसमें पार्ट टू का, यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं पार्ट टू का कोई भी क्वेश्चन सेक्शन एफ में फाइव मार्क का क्वेश्चंस में नहीं पूछा जाएगा। तो एक बार चेक कर लेते हैं इस तरफ पार्ट टू के नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस, यहाँ पर कौन से सेक्शन में कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। जो पार्ट टू का फर्स्ट चैप्टर है उसमें सेक्शन ए में एक क्वेश्चन आएगा एक मार्क का, सेक्शन बी में भी एक क्वेश्चन आएगा। सेक्शन सी में जो टू मार्क्स के क्वेश्चन है उसमें कोई भी क्वेश्चन चैप्टर वन से नहीं आएगा। सेक्शन जो डी है थ्री मार्क्स का, उसमें दो मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा। फोर मार्क्स का जो क्वेश्चन है सेक्शन ई में, वो भी यहाँ पर वन मार्क का आने वाला है। As well as section F जो है फाइव मार्क्स के क्वेश्चन, उसमें यहाँ से एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। इस तरह से यहाँ पर ट्वेल्व मार्क्स का वेटेज चैप्टर वन का बनता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जहाँ पर टू लिखा है, that means two two questions यहाँ पर पूछे जाएंगे, यानी दो दो क्वेश्चन तीन मार्क्स के, यानी टोटल सिक्स मार्क्स का सिर्फ वेटेज सेक्शन डी का यहाँ पर बनता है। और बाकी आप देख सकते हैं एक फोर मार्क का यानी टेन मार्क्स ये हो गए और ये एक एक मार्क यानी दो मार्क्स हो गया। इस तरह से आप यहाँ पर पूरा देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये टोटल वेटेज है पूरा चैप्टर्स का, एक बार पूरा देख लीजिए। ये पार्ट वन था और ये यहाँ पर पार्ट टू है। ये मैं स्टेटिस्टिक के लिए पूरा कंप्लीट अपलोड कर रही हूँ। यहाँ पर लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को। अगर आप ECONOMICS और ओसी, अब ये दो सब्जेक्ट्स के लिए भी इसी तरह से blue print या पेपर पैटर्न आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और अब तक मैंने इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए जो भी ब्लू प्रिंट्स, पेपर पैटर्न्स और चैप्टर वाइज वेटेजेस अपलोड किए हैं, उन सभी के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में, आई बटन में एज वेल एज वीडियो के एंड में दे दूँगी। तो लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को। Thanks for watching. अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।